हाँ तो हेलो बच्चों, आज हम फिर कक्षा ग्यारह विषय कृषि गणित की एक्सरसाइज टेन पॉइंट वन को शुरू कर रहे हैं। इससे पहले हमने आपको एक्सरसाइज में लगने वाले संबंधित सूत्र और त्रिकोणमिति अनुपातों की टेबल के बारे में बताया था। वो शायद मैं उम्मीद करता हूं कि वो उस वीडियो का आपने भली भांति अध्ययन कर लिया होगा। इससे आगे चल के हम देखते हैं कि प्रश्न किस प्रकार चलते हैं और किस तरह से उनको हल करते हैं। उसी तरह से और संभव है तो हो सकता है कि मैं एक एक सवाल को दो दो तरह से करके दिखाऊं, उसे आप अच्छी तरह से देखें, अध्ययन करें और अपने नोटबुक में नोट करते जाएं, जिससे कि आगे चल के आपको कोई दिक्कत न हो। सवाल नंबर पहला आपकी सेवा में, इसमें लिखा हुआ है कि साइन साठ कॉस तीस और प्लस कॉस साठ साइन तीस का मान ज्ञात कीजिए। तो इसके लिए बच्चों हमने आपको बताया था कि इनकी हमें टेबल रटनी है। अब या तो आपने टेबल को रट लिया हो और न वैसे मैंने आपको बताया था कि इन अंगुलियों की सहायता से, इन अंगुलियों की सहायता से इसको हम किस तरह से हल करते हैं। तो हमने आपको बताया था कि जैसे साइन साठ है और साइन साठ के लिए मैंने बताया था कि आपको क्लॉक वाइज चलना है। तो जीरो तीस पैंतालीस साठ यहाँ पर खड़े हैं, तो इससे नीचे कितनी उंगलियाँ रह गई? तीन। तीन तो रूढ़ में तीन और बट्टे में हमने बताया था कि दो रखते ही हैं। तो हमने आपको बताया था कि इस तरह से रूढ़ और इस जगह पर बट्टे दो। अब इसके नीचे कितनी उंगली है हमारी? तीन, तो इस जगह पर रख देते हैं तीन। तो साइन साठ की वैल्यू कितनी होती है? रूढ़ तीन बट्टे दो, इस तरह से। अब कॉस साठ के लिए हम कॉस तीस के लिए देखते हैं तो कॉस तीस यहाँ पर है। अब इसमें हमने आपको बताया था कि एंटी क्लॉक चलते हैं, किसको? सिस्टम वही होता है कि रूढ़ बट्टे दो। अब उसके बाद में देखते हैं कि तीस देखिए हमारा कहाँ पर है, तीस यहाँ। अब क्लॉकवाइज देखते हैं तो इससे ऊपर हमारी कितनी उंगली है? तीन है, तो इस जगह पर भी हमने तीन रख दिया। तो इस जगह पे देखिए इसके बीच में सिंबल मल्टीप्लाई का है तो रूट तीन और बट्टे ये हो गया दो प्लस। अब आगे कॉस साठ की तरफ चलते हैं तो कॉस साठ देखिए हमारा ये है, इससे ऊपर एक उंगली है तो इस जगह पर एक हो जाएगा बट्टे दो, और एक का स्क्वायर रूट कितना होता है? एक, तो इस जगह पे हम कर देंगे एक बट्टे दो। कॉस तीस के लिए जाते हैं तो सॉरी साइन तीस के लिए चलते हैं बच्चों, तो ये कितना जीरो और तीस इस जगह पर है, तो यहाँ देखिए रूट और इसके नीचे कितनी उंगली है? एक, और नीचे दो रखते ही इसका वर्गमूल कितना हो जाएगा? एक बट्टे दो। तो इस जगह पे साइन तीस की वैल्यू एक बट्टे दो हमने आपको बताया भी था, तो ये याद भी होगा आपको। साइन साठ की वैल्यू रूट तीन बट्टे दो, कॉस तीस की वैल्यू अंडर रूट तीन बट्टे दो, प्लस कॉस साठ की वैल्यू एक बट्टे दो और साइन तीस की वैल्यू एक बट्टे दो है। अब इससे आगे जब हम चलते हैं तो इसका जब इसके साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो रूट लगी संख्या में रूट से गुणा करते हैं तो उसका अंडर रूट हट जाता है। चाहे इस तरह से कहें कि रूट नौ हो जाएगा, तीन तरह का नौ और बट्टे ये कितना हो जाएगा दो दूनी चार, और नौ का स्क्वायर रूट हो गया तीन और चार का वर्गमूल, चार का तो वर्गमूल लेना ही नहीं है, तो इसका मान कितना हो गया ओवरऑल तीन बट्टे चार प्लस एक एकन एक बट्टे दो दूनी चार। आगे और हल करते हैं तो तीन और एक चार बट्टे चार, इक्वल डिनोमिनेटर होने पर अंश को हम सीधा सीधा जोड़ देते हैं और इससे ये कितनी बार कटेगा वन, तो इसका एक संक्षिप्त मान तो इस तरह से बच्चों ये आ गया। अब कभी कभार अभी आपको नहीं, लेकिन आगे इससे आगे चल के प्रश्नावली में मिलेगा आपको, तो हम इसके लिए पढ़ते हैं बच्चों साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला होता है sine A cos B plus cos A sine B. अब एक क्षण के लिए ये मान लेता हूं मैं, देखिए कि ये ए है, ये बी है, ये ए है और ये बी है, इस जगह पे लिख लेता हूं चलो। तो साइन साठ कॉस तीस प्लस कॉस साठ और साइन तीस। अब देखो ए बी ए और बी, यही सिस्टम चल रहा है। तो जब इसको मैंने ओपन किया तो ये सिस्टम निकल के आया, जब इसको क्लोज करूंगा तो ये मेरा किसके बराबर बनेगा बच्चों, ए की जगह पर आ जाएगा साठ और बी की जगह पर कितना आ जाएगा तीस ओवरऑल। अब इसको मैं ऐड कर देता हूं तो कितना बनेगा साइन नब्बे, और साइन नब्बे की वैल्यू कितनी होती है बच्चों, एक होती है। इस तरह से हम देख रहे हैं कि दोनों स्थितियों में इसका आंसर समान है। ये हुआ आंसर इसका। आगे देखते हैं प्रश्न को। तो इसी क्रम में सवाल नंबर दूसरा है, उसमें लिखा हुआ है बच्चों कि साइन साठ, टेन तीस और कॉस पैंतालीस अंश की वैल्यू ज्ञात कीजिए, इसका मान संयुक्त मान जो होगा वो कितना होगा। तो अभी हमने देखा था कि साइन साठ की वैल्यू इससे पिछले वाले सवाल में हमने देखी थी, तो हमने रखी थी रूट तीन बट्टे दो, मल्टीप्लाई का चिन्ह है तो सिंबल लगा दो। टेन तीस से हम परिचित हैं, टेन तीस की वैल्यू कितनी होती है हमारी रूट तीन बट्टे सॉरी एक बट्टे रूट तीन। और इसके बाद कॉस पैंतालीस की तरफ चलते हैं बच्चों, तो ये कितनी हो जाती है वन बाई रूट टू, कितनी हो जाती है वन बाई रूट टू। अब मल्टीप्लिकेशन सिंबल है तो हर से अंश को काट देते हैं, कट जाता है तो कट जाए। आगे देखिए, अब एक का एक के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो एक, और दो का इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो दो रूट दो इस सवाल का आंसर होगा। सवाल नंबर तीसरा, अब इसको हम देखते हैं तो देखो इस जगह पे लिखा हुआ है टू साइन ऑफ नब्बे अंश cos thirty degree minus two sec square forty five अंश plus three cos square ninety into tan square forty five minus tan square sixty. अब इसमें हम क्या करते हैं कि पहले टू तो टू है, इसकी तो कोई वैल्यू है नहीं, साइन ऑफ नब्बे की वैल्यू रखते हैं तो कितनी आती है, एक आती है। नब्बे यहाँ पर है और हम देखते हैं कि इसके नीचे कितनी उंगली हैं, चार उंगली हैं, और इसको जब हम करेंगे चार बट्टे दो, चार का वर्गमूल हो जाएगा दो बट्टे दो, इससे कितनी बार कटेगा एक बार, तो साइन नब्बे की वैल्यू एक हो गई इंटू। अब देखिए कॉस तीस को चलते हैं तो कॉस तीस हमारा ये है, इससे ऊपर तीन उंगली है, इसलिए इसका कितना हो जाएगा रूट तीन बट्टे दो, मल्टीप्लाई सिंबल दे दिया। अब बच्चों इस जगह पे माइनस है तो मैंने भी माइनस लगा दिया है।
अब टू कॉमन है, सेक पैंतालीस, तो सेक पैंतालीस के लिए बच्चों हम जाते हैं कॉस पैंतालीस पर, और कॉस पैंतालीस की वैल्यू हमारी कितनी थी, वन अपॉन रूट टू। अब वन अपॉन रूट टू थी तो इसका हम रेसिप्रोकल कर देते हैं, तो सेक पैंतालीस की वैल्यू हो जाती है रूट टू का whole square plus three into cos of नब्बे। अब कॉस ऑफ नब्बे है तो कॉस नब्बे से हमें मालूम है कि कॉस नब्बे की वैल्यू कितनी होती है, जीरो अंश होती है, तो हमने जीरो लगा दिया। इंटू टेन ऑफ पैंतालीस है तो टेन पैंतालीस की वैल्यू वन होती है और इस पर स्क्वायर लगा हुआ है इसलिए मैंने भी स्क्वायर लगा दिया इस पर। माइनस सिंबल है, टेन सिक्सटी की वैल्यू को देखते हैं तो टेन सिक्सटी की वैल्यू हमारी रूट थ्री है और इसके ऊपर स्क्वायर लगा हुआ है तो मैंने स्क्वायर लगा दिया। अब देखिए इस दो से मुझे ये दो कटता हुआ प्रतीत हो रहा है तो मैंने इसको कट कर दिया। अंडर रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे वन का तो root three minus two into root two का स्क्वायर जब करेंगे तो हमारा टू प्राप्त होगा, प्लस इसमें पूरे में देख रहे हैं कि एक संख्या जीरो और तीनों संख्या मल्टीप्लाई में, तो किसी संख्या में जीरो से गुणा करने पर वो क्या हो जाती है, जीरो प्राप्त होती है। माइनस रूट थ्री का स्क्वायर जब हम करते हैं तो थ्री हो जाएगा। अब हम देखते हैं root three minus two two जा हो जाएगा फोर और माइनस का थ्री, जीरो से तात्पर्य है नहीं, कुछ छोड़ दिया। अब इसको हम आगे हल करते हैं तो रूट थ्री और फोर और थ्री कितना हो जाएगा सेवन, जो इस सवाल का आंसर होगा। सवाल नंबर चौथा, और मैं उम्मीद करता हूं कि बच्चों आपने इस टेबल को अगर याद कर लिया होगा तो इसमें कोई परेशानी नहीं होगी। और मैं बार बार क्या आपको लिख के बताऊं तो मैं सीधे सीधे रखता हूं। देखिए फोर इंटू साइन तीस से हम परिचित हैं, साइन तीस की वैल्यू कितनी होती है वन अपॉन टू, और इसके ऊपर स्क्वायर है इसलिए हम भी इस पर स्क्वायर लगा देते हैं। प्लस टेन साठ की तरफ चलते हैं तो इससे पिछले वाले सवाल में हमने टेन साठ की वैल्यू रखी थी रूट थ्री, और इस पर भी स्क्वायर है तो इस पर भी स्क्वायर लगा देते हैं। सेक पैंतालीस का भी यूज हमने किया था, पहले रूट टू थी और रूट टू के ऊपर स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा दिया। अब देखिए हम इसको हल करते हैं, फोर इंटू वन का स्क्वायर करेंगे तो वन और टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर। रूट थ्री का स्क्वायर करते हैं तो थ्री हो जाएगा और रूट टू का स्क्वायर करते हैं तो टू हो जाएगा। इस फोर से ये फोर कट हो गया तो one plus three plus two, अगर इनको हम ऐड कर देते हैं तो सिक्स इस सवाल का आंसर होगा। सवाल नंबर छठवां है, सॉरी पांचवा है, सिद्ध करो cosec square forty five minus one equal to sine square पैंतालीस इंटू सेक स्क्वायर पैंतालीस। तो इसकी हम एल एच एस ले लेते हैं बच्चों, क्योंकि दोनों साइड हमें सिद्ध करनी है। एल एच एस में लिख रखा है उसने कोसेक स्क्वायर पैंतालीस अंश माइनस वन। अब हमको मालूम है कि कोसेक पैंतालीस की वैल्यू कितनी होती है, और हमें यह भी मालूम है कि कोसेक, कोसेक थीटा जो होता है वो साइन का रेसिप्रोकल होता है। अब साइन का रेसिप्रोकल है तो साइन पैंतालीस का मान हमारा वन अपॉन रूट टू होता है, इसलिए कोसेक पैंतालीस का मान कितना हो जाएगा रूट टू, और इस पर स्क्वायर लगा हुआ है स्क्वायर माइनस वन। अब रूट टू की वैल्यू, रूट टू का स्क्वायर जब करेंगे तो टू हो जाएगा और minus one equal to two में से बन जाएगा तो कितना बचेगा वन। ये तो वैल्यू निकली हमारी एल एच एस की। अब हम देखते हैं आर एच एस को।
आर एच एस को हम हल करते हैं तो ये कितना है, sine square forty five into sec square forty five अंश। अब साइन पैंतालीस की वैल्यू जो हमने पढ़ी है वो root one upon root two का होल स्क्वायर इंटू सेक पैंतालीस की वैल्यू कितनी है, रूट टू का होल स्क्वायर। तो इसका जब हम स्क्वायर करेंगे तो वन अपॉन टू हो जाएगा, इसका स्क्वायर करेंगे तो ये टू हो जाएगा और इस टू से ये टू कट हो जाएगा बराबर वन। अब हम देख रहे हैं कि आर एल एच एस की वैल्यू वन, वन आई थी और आर एच एस, तो इस जगह पे लिख देते हैं कि L H S equal to R H S, यही हमें प्रूव्ड करना था। सेकंड पार्ट, हाँ तो देखिए सवाल नंबर छठवां है। यदि इसमें हम देख रहे हैं कि थीटा की वैल्यू 45 अंश है और हमें सिद्ध करके देना है कि साइन टू थीटा बराबर two tan theta upon one plus tan square theta ये इक्वल होता है, और सेकंड पार्ट है कॉस टू थीटा बराबर one minus tan square theta बट्टे one plus tan square theta. A, part number first का एल एच एस लेते हैं बच्चों, तो ये क्या लिखा हुआ है हमारा साइन टू थीटा, कितना लिख रहा है साइन टू थीटा। अब इस जगह पर साइन टू इंटू थीटा की वैल्यू मैं कितनी रख दूं, 45, कितनी 45। तो आगे जब इसमें हम मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना बनेगा साइन 90, और साइन 90 का मान हमने कितना पढ़ रखा है एक, कितना पढ़ रखा है एक। ये तो साइड रही हमारी एल एच एस। अब हम करते हैं इसकी आर एच एस एस को, तो ये देखिए इस जगह पर टू टेन थीटा बट्टे one plus tan square theta. अब टू इंटू थीटा की वैल्यू को यहाँ पर हम कितना रखेंगे 45 अंश, तो टू टेन पैंतालीस अंश अपॉन वन प्लस tan square पैंतालीस अंश। तो इस जगह पे देखिए टू इंटू टेन पैंतालीस की वैल्यू कितनी है वन बट्टे वन प्लस टेन स्क्वायर की टेन पैंतालीस की वैल्यू वन और इस पर स्क्वायर है, इसलिए दो इंटू दो दो, दो एकन दो इक्वल टू वन। तो इसका हमारा सिद्ध हो गया कि L H S equal to R H S,
हमारा गाँव गणित है
proved हो गया ये। अब सेकंड पार्ट को देखते हैं। सेकंड पार्ट की हम एल एच एस लेते हैं तो कॉस टू थीटा, तो कॉस टू इंटू, अब थीटा की वैल्यू कितनी लेंगे यहाँ से फोर्टी फाइव,
तुमने वो मैं वो भेजूँगा तुम्हारे पास।
कॉस नब्बे, अब कॉस नब्बे की वैल्यू कितनी होती है हमारी जीरो। अब इसका हम लेते हैं आर एच एस, तो इस
पाँच छह क्वेश्चन करोगे छठे क्वेश्चन पर तुम आपको याद
वन माइनस टेन स्क्वायर पैंतालीस अंश बट्टे वन प्लस टेन स्क्वायर पैंतालीस, इस जगह बच्चों मैंने डायरेक्ट मान रख दिया है। तो अब हम देख रहे हैं वन माइनस टेन पैंतालीस की वैल्यू वन, स्क्वायर लगा दो, वन प्लस वन पे स्क्वायर, One minus one upon one plus one equal to zero upon two equal to क्या हो गया, जीरो। तो इस जगह पर भी हम पाते हैं कि L H S equal to R H S, ये साइड हमारी क्या हो जाती है, प्रूव्ड हो जाएगी, ठीक है ना। हम्म, तो सवाल नंबर सात है, सिद्ध करो कि इसमें लिखा हुआ है कॉस फोर्टी फाइव अंश प्लस कॉस दो सौ चार अंश प्लस कॉस तीन सौ अंश प्लस कॉस एक सौ पच्चीस अंश और प्लस कॉस दो सौ चार अंश इक्वल टू हमें सिद्ध करके देना है वन बाई टू। तो इस सवाल की बच्चों हम एल एच एस लिखते हैं, कॉस पचपन अंश प्लस कॉस दो सौ चार अंश प्लस कॉस तीन सौ अंश प्लस कॉस एक सौ पच्चीस अंश और प्लस कॉस चौबीस अंश। इस सवाल को जब हम देखेंगे तो हमने आपको इससे पहले वाले सूत्रों की जो वीडियो बनाई थी उसमें हमने बताया था कि क्वाड्रेंट से जब ये पता लगाना हो कि किस चतुर्थांश में कौन सा धनात्मक होगा, किसकी क्या मान होगी, उसको निकालने के लिए। अब पचपन अंश को जब मैं देखता हूं तो अभी फ़िलहाल इसको मैं स्थिर रख रहा हूं, ठीक है ना, इसे मैं ऐसे ही छोड़ रहा हूं। कॉस पचपन अंश अगर ज़रूरत पड़ेगी तो देखेंगे। अब एक सौ अस्सी पर अगर हम गौर दें बच्चों तो देखिए एक सौ अस्सी प्लस अब दो सौ चार हैं तो इसमें मुझे कितना जोड़ना होगा, तो आप कहेंगे निश्चित ही कि कितना चौबीस अंश की इसमें ज़रूरत है। कितने की है, चौबीस और एक सौ अस्सी कितना हो जाएगा, करेक्ट, तो दो सौ चार अंश हो जाएगा। तो मैंने वही किया है इस जगह पे जोड़ के इसको प्लस कॉस, अब तीन सौ की तरफ अगर मैं जाता हूं तो देखिए एक सौ अस्सी मल्टीप्लाई दो कर दिया। अब आप सोचेंगे कि ये क्या हो गया, तो ये कितना अंश हो गया तीन सौ साठ। हमारे पास तो पूंजी कितनी थी तीन सौ, कितना ओवर चले गए हम साठ, तो माइनस मैंने इसमें से किस में लगा दिया साठ अंश, ये इस तरह से कर दिया। और प्लस कॉस चौबीस से भी मैंने कोई छेड़खानी नहीं की है, इसे भी मैंने जैसे कि तैसा रखा रहने दिया। अब हम आगे देखते हैं, सॉरी इसमें देखिए एक फलन हमारा छूट गया है। कॉस एक सौ पच्चीस अंश की तरफ चलते हैं तो कॉस एक सौ पच्चीस को हम क्या करेंगे, नब्बे प्लस देखते हैं तो नब्बे में कितना जोड़ना पड़ेगा मुझे, नब्बे में मुझे दस और पैंतीस अंश, कितना पैंतीस अंश करना पड़ेगा इस जगह पे, और प्लस कॉस चौबीस अंश को मैंने जस का तस रखा है, ठीक है ना। अब हमें अगर इस जगह पे प्रॉपर्टी लगी हुई है तो मैं इसमें भी कर देता हूँ बच्चों। तो इसको मैंने क्या किया, नब्बे में से माइनस में कितना घटाऊँ तो ये पचपन प्राप्त होगा, तो इस जगह पे मैंने पैंतीस लिख दिया। अब आगे कहानी शुरू करते हैं इस जगह पर। इस जगह के लिए मैंने आपको बताया था, एक फॉर्मूला दिया था ए एस टी और सी।
अम्मा संग टम्पू में चढ़। अब ये देखिए, इससे पता लगाओ कि ये 180 अंश प्लस 24 है। यहाँ से कोई लाइन इस तरह से घूमते हुए घूमते हुए यहाँ आकर के 180 पर रुक गई। अब इससे भी आगे इसमें 24 जा रहा है, तो ये किस में चली गई, तीसरे चतुर्थांश में। कॉस दो से चार अंश का कोण बनाने वाली रेखा किस चतुर्थांश में है, तीसरे में। और तीसरे में है तो तीसरे में टी से पता पड़ रहा होगा, टम्पू से बनता है टेन और कॉट, ये दो धन के होंगे। अब ये क्या है बच्चों हमारे पास, कॉस, टेन और कॉट तो नहीं है, टेन और कॉट नहीं है तो ये क्या होगी कि ये निश्चित माइनस में आएगी, तो ये मैंने लगा दिया माइनस, क्योंकि इसमें टेन और कॉट होता तो प्लस होता। अब माइनस आ गया। अब 180 वाले में हम निष्पत्ति चेंज करते हैं या नहीं करते हैं, तो ये भी मैंने बताया था कि 180 वाले में निष्पत्ति को हम चेंज नहीं करते हैं, तो वो क्या आएगा, कॉस। अब थीटा की जगह पर कितना लगा हुआ है बच्चों, 24 अंश, तो कॉस 180 अंश प्लस थीटा इक्वल टू कितना हो गया, माइनस का कॉस 24 अंश। इसमें भी हम चलते हैं कि ये चक्रण है। अब देखिए ये लाइन 300 अंश का चक्कर लगाने वाली लाइन यहाँ से चली, यहाँ आई, यहाँ होते हुए यहाँ, अब यहाँ तक पहुँच नहीं पाई क्योंकि इसमें से माइनस साठ कम हो रहा है, तो ये लाइन इसमें निकल गई। किसमें, तो ये कौन से चक्कर में है, 300 अंश का कोण बनाने वाली रेखा हमारी कौन से चतुर्थांश में है, चौथे वाले में। और चौथे में हम सब समझते हैं कि चढ़ होता है, चा से बनता है कॉस, कॉस का रेसिप्रोकल सेक, तो कॉस और सेक धनात्मक होते हैं, और इस जगह पे मैं पा रहा हूँ कि कॉस ही है, इसलिए ये प्लस होगा, और कितना है कॉस ऑफ 60 अंश। इस जगह पे देखिए 90 प्लस थीटा, ये वाले पर चलते हैं तो 90 प्लस थीटा देखिए यहाँ से चली और यहाँ और प्लस हो रहा है, दूसरे में पहुँच गई, और दूसरे में कौन धन का होता है, साइन और कुसेक, और इस जगह पे क्या है, कॉस, तो कॉस किस में आएगा, माइनस में। 90 वाले में निष्पत्ति चेंज होगी तो ये क्या हो जाएगा, साइन, और कितना बनेगा, 35 अंश, कितना बनेगा, 35 अंश, प्लस आगे हम कॉस 24 अंश यहाँ रख देते हैं। अब इसके बाद में कॉस 90 प्लस थीटा को इसको करते हैं हम साइन, कॉस 90 माइनस थीटा है तो ये साइन बन जाएगा हमारा 35 अंश माइनस कॉस 24 अंश प्लस कॉस 60 अंश माइनस साइन 35 अंश और प्लस कॉस ऑफ 24 अंश। कॉस 24 से ये कॉस 24 प्लस और माइनस से कट जाएगा, साइन 35 से ये साइन 35 कट जाएगा, ओवरऑल कितना बचेगा कॉस 60 अंश, और कॉस 60 की जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है, वन बाई टू होती है बच्चों। यही हमें सिद्ध करके देनी थी, ये किसके बराबर है, आर एच एस के। हाँ, तो अगला सवाल है आठवां, इसमें कई खंड दिए हुए हैं, उसके कई पार्ट हैं, तो उसमें से चार पार्टों को मैंने लिया और इसको हम देखते हैं। पहला पार्ट लिखा हुआ है कॉस माइनस तीस अंश। अब इसके लिए बच्चों मैंने आपको सूत्र लिखाए थे कि अगर कॉस माइनस थीटा किसी जगह पर मिले तो उसको प्लस का कॉस थीटा कर देते हैं, ये माइनस स्वतः गायब हो जाता है, तो इसको करेंगे उसके अनुसार, तो कॉस Minus theta equal to sorry cos theta से, किससे? कॉस थीटा से। मैंने सूत्र लिख दिया तो ये क्या बन जाएगा? कॉस ऑफ तीस अंश। कितना बनेगा? कॉस ऑफ तीस अंश। और कॉस तीस की वैल्यू कितनी होती है? रूट तीन बट्टे दो। इस सवाल का आंसर हो जाएगा। इस सवाल के लिए भी चलते हैं बच्चों। तो मैंने आपको प्रॉपर्टी लिखाई थी कि sine minus x equal to minus sine x होता है। क्या होता है? माइनस साइन एक्स होता है। तो इसके अनुसार क्या बन जाएगा? ये माइनस साइन साठ अंश, और माइनस साइन साठ की वैल्यू कितनी होती है? रूट तीन बट्टे दो, जो इस सवाल का आंसर होगा। इस सवाल की तरफ चलते हैं। इसमें भी मैंने आपको लिख के दिया था कि sine minus x equal to sorry बराबर माइनस कोसेक एक्स होता है। तो इसके अनुसार ये क्या हो जाएगा? माइनस कोसेक ऑफ नब्बे अंश, और कोसेक नब्बे की वैल्यू बच्चों कितनी होती है हमारी? वन होती है, और वन के साथ माइनस वन, तो ये माइनस वन हो जाएगा। इस तरफ चलते हैं, इसको हम तोड़ लेते हैं। इसको मैंने तोड़ा नब्बे प्लस पैंतालीस में, किसमें? नब्बे प्लस पैंतालीस में। और साइन मैंने बताया था आपको कि साइन नब्बे प्लस थीटा अगर किसी जगह पे लिखा मिले तो उस जगह पर कॉस थीटा कर देते हैं, इस जगह पर जो थीटा है, तो ये क्या बनेगा? साइन सॉरी कॉस पैंतालीस, क्या बनेगा? कॉस पैंतालीस। और कॉस पैंतालीस की वैल्यू कितनी होती है? वन अपॉन रूट टू। इस सवाल का आंसर होगा। ये इस सवाल सवाल इस प्रश्नावली का आज का अंतिम सवाल था। इससे आगे के पाठों को हम अगली वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।